आज न्यूस्पेपर पढ़के डेली आइट्स को लगा एक बहुत बड़ा शॉक Ground water level is depleting at a very fast pace and the clock is ticking कुछ solutions मैंने implement किये हैं अपने घर में कुछ देर पहले जिसकी वज़े से मैं save कर पा रही हूँ 50% water 50% water saving kitchen 50% water saving in bathrooms तो क्योंना मैं आज आपके साथ share करूँ एक demo ये है एक standard tap मेरी kitchen में जिसमें एक standard nozzle लगी है जो की इस तरह से दिखती है mostly सभी की kitchens और bathrooms में यही nozzle लगी होती है tap में हमने उसको replace किया एक different nozzle से जो हमने online खरी दी this is called water saving aerator set of two ये आप अपने सभी taps में replace कर सकते है सबसे बहले देखते हैं कि ये standard nozzle से कितनी तेज पानी आता है और मैं आपको clockwise timing करके दिखाऊंगी कि एक लीटर की bottle भरने के लिए कितना टाइम लगता है हमारी पुरानी nozzle से आप देखेंगे दस सेकिंड के अंदर ये bottle हमने फिल कर लिए अब देखते हैं new nozzle के साथ जब ये bottle दुबारा हम फिल करेंगे तो कितना टाइम लगेगा बहुत इजी है नॉजल को चेंज करना अगर आपके टाप्स पुराने हैं तो शायद आपको रेंच की जुरुत पड़ेगी और आएए देखते हैं कि अब इस टाप के water flow पहले एक बड़ देख लें किस तरह से हैं ऐसे इसमें water flow आएगा और इस water flow से यह water bottle कितनी देर में फिल करेंगी 10 सेकंड्स हो चुके हैं और मेरी बॉटल अभी हाफ फिल हुई है तो डेफिनेटली इसको फिल करने में मुझे 20 सेकंड्स यह उससे ज्यादा देर का टाइम लगेगा देखा आपने कितनी water saving है इस nozzle से water starts coming at a speed जो speed है वो बढ़ जाती है लेकिन flow बहुत moderate रहता है फिल ऐसे होता है जैसे बहुत तेज पानी आ रहा है बहुत easy लिए आपको यह nozzles online मिल जाएंगी I tried कि मुझे यहाँ local vendors से और shop से यह nozzles मिल जाएंगी But I could not find these nozzles तो यह आप online ही लेपाएंगे Friends, I will not say that you should like, share and subscribe to my video I will first say implement so that in the near future हम इस news को change कर दें और water table of Delhi starts improving All the best and